आज हम आपको बहुत ही इजी एंड tasty रायता बनाना बताएंगे। यहाँ पर हम आपको मखाने का रायता बनाना बताएंगे। तो यहाँ हम इतने मखाने लिए हैं, इनको हम अब थोड़ा सा भून लेते हैं। यहाँ पर आप थोड़ा घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं और बिना घी के इस्तेमाल करके भी आप इनको भून सकते हैं। अब इनको हम अच्छे से भून लेते हैं। अभी कढ़ाई हमारी गर्म नहीं है तो अभी इसको हम थोड़ा सा कढ़ाई गैस जो है वो हम तेज़ रखेंगे। इस तरह से चलाते रहिएगा, नहीं तो ज-, नीचे से जलने के चांसेस रहते हैं। कढ़ाई गर्म हो गई है थोड़ी देर में तो गैस हम एकदम धीमी कर देंगे और धीमी आंच पर इनको हम अच्छे से भून लेते हैं। कंटिन्यू इस तरह से चलाते रहेंगे। अब देखते हैं ये हमारे अच्छे से पके कि नहीं। ये देखिए अच्छे से पक गए हैं और ये बढ़िया से हमारे टूटने भी लगे हैं। तो अब हम गैस बंद कर देंगे और सभी मखाने हम निकाल लेंगे। अब इनको हम ठंडा कर लेते हैं अच्छे से। अब यहाँ पर हमने लिया है दही। दही आप फ्रेश दही लीजिएगा, ज़्यादा खट्टा दही मत लीजिएगा। तो ये दही है, इसको हमने फेंट लिया है। तो इस तरह से ही हमारा बढ़िया चिकना चिकना सा ये दिख रहा है। अब ये थोड़ा सा हमको गाढ़ा लग रहा है तो इसमें हम थोड़ा सा अभी डाल देते हैं पानी। बहुत पानी नहीं डालिएगा, थोड़ा सा डालिएगा, क्योंकि अभी ये जो मखाने हैं अभी ये इसमें डालते हैं तो मखाने थोड़ा सा पानी एब्जॉर्ब करता है, तो इस वजह से उतना थोड़ा सा अंदाज से आप इसमें पानी डाल दीजिएगा। ये देखिए हमने इसको बढ़िया से इस तरह से कर लिया है। अब ये जो मखाने हैं ये हमारे ठंडे हो गए हैं, तो अब ठंडे मखाने हम इसमें डाल देंगे और इनको अच्छे से हम मिला लेते हैं। अब यहाँ पर हम लेंगे कुछ मसाले। तो कुछ मसालों में क्या है, यहाँ पर हमने लिया है थोड़ा सा काली मिर्च, भुना हुआ जीरा, खड़ा मिर्च है, ये है हरा मिर्च। हरी मिर्च की जगह आप यहाँ पर ले सकते हैं पिसा हुआ लाल मिर्च। ये है नमक, यहाँ पर हमने काला वाला नमक लिया है, आप अपने हिसाब से कोई भी नमक ले लीजिए। ये जीरा है खड़ा, ये थोड़ी सी हींग है। तो यहाँ पर हम तड़का भी लगाएंगे और कुछ इस तरह से हम डाल भी देंगे। तो ये जो जीरा है भुना हुआ, इसको अब इसमें हम डाल देंगे।
जीरा डाल दिया। अब ये पिसा हुई, पिसी हुई काली मिर्च डाल देंगे। स्वाद के मुताबिक यहाँ पर नमक लिया है, नमक डाल देंगे। और ये हरा मिर्च है, हरा मिर्च अब इसमें हम डाल देंगे और इनको अच्छे से हम मिला लेंगे। अब इतनी बची हुई सामान को हम बढ़िया से इससे तड़का भी लगा लेते हैं। तो तड़का के लिए हमने यहाँ पे लिया है एक फ्राई पैन, तो इसमें हमने डाल दिया है थोड़ा सरसों का तेल। अब इसको हम चढ़ाते हैं गैस पर। अब इसमें हम डाल देंगे जीरा, हींग डाल दिया, मिर्च है, मिर्च भी अब इसमें हम डाल देंगे। बढ़िया से जो तड़का है ये रेडी हो गया है। अब गैस को हम बंद कर देते हैं। अब तड़के को हम इसमें डाल देते हैं। अब इसको अच्छे से मिला देते हैं। बहुत आसान है रायता बनाना मखाने का, बहुत फटाफट बन जाता है। अभी देखिए बढ़िया सा रेडी हो गया है। अब इसमें अगर आप इसमें हरा धनिया चाहते हैं, पसंद करते हैं तो वो थोड़ा डाल दीजिए। थोड़ा पुदीना की पत्तियां अगर आप पसंद करते हो तो वो कट करके डाल दीजिए। तो अब ये जो रायता है ये हमारा रेडी हो गया है। अब इसको 10 मिनट के आसपास हम इसको अच्छे से ढक कर रख देंगे, जिससे क्या है ना ये बढ़िया सा फूल जाएगा, फिर खाने में बड़ा मज़ा आएगा। तो अब इसको हम फूलने का इंतज़ार करते हैं, फिर देखते हैं कि हमारा 10 मिनट बाद ये कैसा हमारा दिख रहा है।
ये देखिए, बढ़िया सा जो रायता है ये बड़े बनकर बढ़िया सा तैयार हो गया है। आप भी इस तरह से बनाइए, खाइए और बताइए कि आज जो हमने आपको रायता बनाना बताया है मखाने का, आपको कैसा लगा है। तो मिलते हैं एक और अच्छी healthy tasty और इजी रेसिपी के साथ।